और अब बात चमकी बुखार की। बिहार में चमकी बुखार से बच्चों की मौत पर जन अधिकार पार्टी के संरक्षक पप्पू यादव ने नीतीश सरकार को घेरा है। पप्पू यादव ने कहा है कि बच्चों की जान बचाने में नाकाम राज्य सरकार को इस्तीफा देना चाहिए।
चमकी बुखार ने बिहार में कोहराम मचा रखा है। सरकार की कोशिशें नाकाफी साबित हो रही है। हमारे साथ बात करने के लिए जन अधिकार पार्टी के संरक्षक राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव हैं। पप्पू जी, ये इतना बड़ा मामला है, कोई 2019 की बात नहीं, लगातार सालों से इस तरह जो है बच्चों की मौत होती रही है। विपक्ष में कोई व्यक्ति सामने नहीं आया है। आप पहले व्यक्ति हैं विपक्ष के तौर पे जो इस गंभीर मामले को आ, समझा है, इसको लेकर आपने आवाज़ उठाई, क्या कहेंगे?
सबसे पहले 10 सालों से सरकार, 15 सालों से इसकी सरकार वर्तमान में है, 15 साल पहले भी सरकार थे। स्वास्थ्य तो इस देश का इशू नहीं है। आ, हमारे केंद्रीय बजट भी सबसे कम है वर्ल्ड के हिस्ट्री में, इससे कम बजट तो दुनिया में आपको कहीं मिलेगा नहीं। और ये हमारे देश के राजनीतिज्ञों के लिए, हमारे देश के नेताओं के लिए, हमारे देश के सिस्टम के लिए ये विषय नहीं है। हेल्थ विषय नहीं है, एजुकेशन विषय नहीं है, कॉमन मैन विषय नहीं है, वन नेशन वन हेल्थ पर चर्चा नहीं होगी। अब अमीर से लेकर के मिडिल क्लास से लेकर गरीब और आम आदमी के हेल्थ को आप कंप्लीट रूप से जस्टिफाई करिए, कॉमन करिए, उसको तय करिए कि इसको राष्ट्रपति और आम आदमी का जो बच्चा है एक साथ हम ऐसा जो हेल्थ की बात करेंगे, हम हम हेल्थ को महँगा नहीं होने देंगे, हेल्थ को हम बोझ नहीं बनने देंगे, हेल्थ आम आदमी के लिए अभिशाप ना बने। अब एक दूसरी चीज़, 9,500 करोड़ रुपया लगभग पंद्रह सालों में केंद्र सरकार ने दिया बिहार में। तो बिहार में तेरह साल बीजेपी की मंत्री हैं राय साहब, नंदकिशोर यादव, शर्मा जी, चौबे साहब और फिर अभी मंगल पांडे, और दो साल लालू यादव के फैमिली से रहे। तो पंद्रह साल इन्हीं की सरकार थी, वर्तमान में जो सरकार है। 9,500 करोड़ रुपया कहाँ चला गया? क्या बंदरबांट हो गए नेता और पदाधिकारियों की जेब में? आपके यहाँ आज़ादी के सत्तर साल के बाद ट्रेन नर्स नहीं है, डॉक्टर नहीं है आपके पास, दवाई के लिए परेशान हो जाता है, फ्लू तक नहीं है, फ्लूट तक नहीं है आपके यहाँ। जितना टेक्निकल हैंड्स हैं आपको लगभग 1.2 प्रतिशत भी नहीं है। जो मेस्तर है वो जाकर के आपको ऑपरेशन करता है और ऑपरेशन थिएटर में ले जाकर के काम करता है। क्या कारण है? आपके पास किसी भी तरह की सुविधा नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, ट्रामा सेंटर नहीं है, 200 बेड का आईसीयू नहीं है। 10 सालों से आज लगभग 1300-1400 बच्चे मर चुके हैं। तीन सौ पैंसठ दो हजार चौदह में मंत्री जी गए थे, बोला था मैं रिसर्च सेंटर बनाऊंगा।
फिर बोला उन्होंने 200 बेड आईसीयू में यहाँ बनाऊंगा। क्या हुआ 2014-2019 के बीच? कहाँ चला गया रिसर्च का पैसा? 20 बच्चे गुजरात में मर जाते हैं तो प्रधानमंत्री जी आप ट्वीट कर देते हैं, स्टूडेंट मरे, अच्छी बात है, लेकिन 600 आदमी मर गए, आपको बिहार नजर नहीं आया? सत्ता और वोट और सियासत के लिए गंभीर और आम आदमी की जान के लिए गंभीर नहीं। भारत बचे, देश बचे, आदमी नहीं बचना चाहिए। आप योगा कर रहे हैं एक हजार करोड़, एक व्यक्ति को प्रमोट कर रहे हैं, योगा का क्या मतलब है भाई?
लेकिन नीतीश कुमार कह रहे हैं, यानी सरकार कह रही है कि लगातार वो प्रयास वहाँ पे हो रहे हैं, वो हर साल कोशिश करते हैं, लेकिन वही बात आ जाती है जो आपने कहा कि नीयत और नीति वाली बात है।
ये सर आप नीतीश कुमार जी से पूछिए, हमसे नहीं पूछिए। ये नियति है कि नियत है, छोड़ दे। आप दे दीजिए तीन महीना पप्पू यादव के हाथ में। मैं ये नहीं कहता कि हंड्रेड में हंड्रेड पप्पू यादव बचा लेगा, लेकिन एक सौ में नब्बे आदमी को हम मरने नहीं देंगे।
TV24 से बात करने के लिए शुक्रिया। तो ये थे पप्पू यादव, जिनका कहना है कि सरकार के कहीं न कहीं इच्छा शक्ति में कमी है, यही कारण है कि हर साल सैकड़ों बच्चों के साथ साथ आम जो शहरी हैं वो मौत के शिकार होते हैं।
जी सर, हाँ, अरे पाँच बजे से भी फिर चालीस, पाँच चालीस तक एबीपी न्यूज़ पर ही, पाँच चार बजे से पाँच बजे भी।
कैमरा पर्सन नितिन के साथ शंकर सुमन, TV24 Delhi.